नमस्कार, आप देख रहे हैं live tv samachar और मैं हूँ आपके साथ नेहा परिहार। वक्त चला है आज की मुख्य खबरों का।
हिमालय के अद्भुत न्यायकारी देवता अलाईमल का पूजा जाता है कालाढूंगी के इस गाँव में। नवरात्रि पर भक्तों की लगती है भीड़। देवभूमि उत्तराखंड की धरती में गढ़वाल क्षेत्र में जहाँ प्रसिद्ध चार धाम तीर्थ यात्रियों के श्रद्धा का अपार केंद्र है, वहीं कुमाऊं की धरती पर ग्राम एवं लोक देवताओं की महिमा यहाँ आने वाले आगंतुकों की धार्मिक चेतना को जगाती है। यहाँ की पावन भूमि पर एक से बढ़कर एक महाप्रतापी ग्राम देवता वास करते हैं। पौराणिक गाथाओं से जुड़े ग्राम देवताओं के ये मंदिर पवित्र पर्वतमालाओं की सुंदर विराट आध्यात्मिक शोभा को दर्शाते हैं। इन ग्राम देवताओं के विभिन्न रूपों में अद्भुत समानता है। लगभग सभी देवता अपने भक्तों से प्रसन्न होने पर उसका कल्याण करते हैं और अपनी अवमानना करने वालों पर नाराज़ भी हो जाते हैं। अपने अधिकारों के लिए कोर्ट कचहरी के चक्कर नहीं काट सकते, वे उनके पास न्याय मांगने चले जाते हैं और आधुनिक चिकित्सा विज्ञान जब असाध्य रोगों के लिए सक्षम हथियार डाल देता है तो रोगी के परिजन इनके पास आकर उसके स्वस्थ होने व लंबी उम्र की कामना की प्रार्थना करते हैं। मान्यता है कि ग्राम देवता के मंदिर आने पर आराधकों की कामना पूरी होती है, इसलिए आज के वैज्ञानिक एवं भौतिकतावादी युग में भी लोगों का उन पर अथाह विश्वास बना हुआ है। आचल श्रद्धा व अखंड विश्वास की डोर के साथ कुमाऊं की धरती पर अलाईमल देवता इंसाफ अर्थात न्याय के लोक देवता के रूप में प्रसिद्ध हैं। संकट व अन्याय के घिरे लोगों की महाविपदाओं का हरण करने वाले देवता के रूप में इनकी पूजा की जाती है। इनके दरबार में स्टाम्प पत्र व पत्र लिखकर भी लोग न्याय मांगते हैं एवं मनौती मांगते हैं। नियम, संयम व कठोर आध्यात्मिक अनुशासन के साथ इनके शक्ति स्थल पर पुजारी पूजा करते हैं। इनकी पूजा में निर्मलता व पावनता का विशेष ध्यान रखा जाता है। कुमाऊं में अनेक भागों में इनके मंदिर हैं। जनपद पिथौरागढ़ के अनेक स्थानों पर इनकी विशेष पूजा होती है। अपने इष्ट देवता के रूप में भक्तजन इनका बड़े ही आदर सद्भाव के साथ इनके दरबार में शीश नवाते हैं। डीडी हाट क्षेत्र के लखैती गाँव में इनका भव्य मंदिर बेहद आकर्षण व मनभावन का केंद्र है। बाहरी क्षेत्रों में प्रवास करने वाले इस क्षेत्र के लोग इनके कदापि नहीं भूलते हैं और जहाँ भी रहते हैं इन्हें याद करते हैं। जनपद नैनीताल के कालाढूंगी क्षेत्र के प्रतापपुर गाँव में भी इनका मंदिर आस्था व भक्ति का संगम है, जहाँ दूर दूर क्षेत्र से लोग दर्शनों को आते हैं। इस मंदिर के आस्थावान भक्त गिरधर सिंह बसेड़ा ने बताया कि यहाँ पर अलाईमल देवता की स्थापना लगभग 1970 के आसपास जनपद पिथौरागढ़ के लखैती गाँव से लाकर यहाँ की गई। उन्होंने बताया, अलाईमल देवता के प्रति गहरी भक्ति भाव रखने वाले लक्ष्मण सिंह बसेड़ा जी ने यह भूमि दान में दी थी और वहीं इन्हें यहाँ लेकर आए। स्थानीय भक्तों के सहयोग से मंदिर का निर्माण किया गया। पूर्ण विधि विधान व नियम के साथ यहाँ देवता की पूजा की जाती है। मंदिर के भीतर पुजारी एवं आचार्य भी ही प्रवेश कर सकते हैं। श्री बसेड़ा ने बताया कि नवरात्रियों के अवसर पर यहाँ अलाईमल देवता का विशेष पूजन होता है। खासतौर से पांचवीं नवरात्रि को मंदिर में विशेष रौनक रहती है। इस दौरान प्रतापपुर, विदरामपुर, रामपुर, कालाढूंगी, खड़गपुर, चौधरी गेट, चकलुआ, हल्द्वानी से भक्त यहाँ दर्शनों को पहुँचते हैं। मनौती पूर्ण होने पर यहाँ घंटियाँ भी चढ़ाई जाती हैं। गंगा सिंह बसेड़ा, गोकुल सिंह बसेड़ा, राजेंद्र सिंह बसेड़ा, दीवान सिंह बसेड़ा आदि मंदिर के तमाम भक्तजन सदैव मंदिर की सेवा में तत्पर रहते हैं। हिमालय के महाप्रतापी देवता अलाईमल की गाथा दंत कथाओं में गाई जाती है। माना जाता है कि महाभारत काल के महाप्रतापी योद्धा भीष्म पितामह व उनके पिता में बेहद मित्रवत स्नेह था। इनके पिता एक वसु थे जो महाप्रतापी राजा हुए, जिनका नाम दयोमल था। इनके प्रसिद्ध वो प्रतिभा से प्रभावित होकर मलयनाथ भागीमल सहित तमाम देवताओं ने आकर पूर्वक तमाम देवताओं ने आदरपूर्वक इन्हें अपने आदर्श के रूप में स्थापित किया और भागीमल देवता की पुत्री रौला कयोला के साथ इनका विवाह हुआ। महाप्रतापी देवता अलाईमल के रूप में एक न्यायकारी देवता ने जन्म लिया, जिनके न्याय की गाथाएँ काफ़ी प्रसिद्ध हैं। हिमालयी क्षेत्र के अनेक भूभागों में इनकी पूजा होती है। न्याय के लिए स्टाम्प पत्र यहाँ अर्पित होते हैं। दो पक्षों का विवाद यदि मंदिर पहुँचता है तो सुलह समझौते के बाद दोनों पक्ष पूजा अर्चना कर विशाल भंडारा आयोजित करते हैं। कुल मिलाकर अलाईमल देवता परम न्यायकारी देवता के रूप में पूजित हैं। कालाढूंगी से live tv samachar के लिए रमाकांत पंत की खास रिपोर्ट।
आज हम मौजूद हैं कालाढूंगी क्षेत्र के प्रतापपुर गांव में। इस गांव में अलाई मल देवता का एक प्रसिद्ध मंदिर है जो न्यायकारी देवता के रूप में यहाँ पर पूजित हैं। दूर दराज क्षेत्रों से भक्तजन यहाँ पर पहुंचकर अपने आराधना के श्रद्धा पुष्प अर्पित करते हैं। कहा जाता है कि जो भी प्राणी अपने आराधना के श्रद्धा पुष्प अला अलायमल देवता के चरणों में अर्पित करता है, उसके रोग, शोक, दुख, दरिद्र एवं महान विपदाओं का हरण हो जाता है। आज मंदिर के आस्थावान भक्त पुजारी जी हमारे बीच में उपस्थित हैं, आइए मिलते हैं इनसे। गुरु जी, आपका शुभ नाम, सबसे पहले आप अपना शुभ नाम बताइएगा।
पुजारी नहीं, आप इधर कोषाध्यक्ष हैं। बहुत सुंदर बात है। आप आपका शुभ नाम क्या हुआ?
गिरधर सिंह बसेड़ा।
गिरधर सिंह बसेड़ा जी हमारे बीच में उपस्थित हैं। बसेड़ा जी, थोड़ा सा इस देवता के बारे में आप दो शब्द के रूप में क्या कहना चाहेंगे? किस क्षेत्र के देवता हैं, कौन सा एक गांव है, किस तरह से इनको पूजा जाता है, थोड़ा सा विस्तृत संक्षिप्त जानकारी देने की कृपा कीजिए।
ये मंदिर न्याय के देवता के नाम से जाने जाते हैं।
बहुत सुंदर। जी जी।
आ, हम लोग हमारे पूर्वज श्री लखन सिंह बसेड़ा जी सन उन्नीस सौ उनसत्तर सत्तर के आसपास वो यहाँ पर आए थे।
जी।
आ, उनके ऊपर कई परेशानियाँ शुरू में आई थी तो उन्होंने अपने आराध्य देव को याद किया और उनकी सारी परेशानियाँ दूर हुई। इसी उपलक्ष्य में उन, उनका संकल्प ये था कि मैं उनको साथ लेके आऊँ।
अब
तो उस टाइम पर वो यहाँ ले आए और ये भूमि भी उन्होंने दान में दे रखी है और तब से हम लगातार इसको पूजते आ रहे हैं।
अच्छा, एक चीज़ और जानना चाहूँगा मैं, इस जो ये मंदिर यहाँ स्थापित है, यहाँ किन किन गांव के लोग यहाँ पर पूजा अर्चना करने आते हैं? कालाढूंगी क्षेत्र के वो कौन से गांव हैं, जरा उन गांव के नाम बताइए जिन जिन गांव के श्रद्धालु यहाँ पर आते हैं।
कालाढूंगी क्षेत्र के प्रतापपुर, रामपुर, बिजरामपुर, चकलवा, रूपपुर और हल्द्वानी की तरफ से जो आजकल तो गांव क्या कहेंगे, अभी तो पूरे उसमें उसमें बैठ गए हैं, लेकिन वो जो पहाड़ से आस्था रखने वाले हैं तो सारे लोग यहाँ पर पूजा अर्चना करने के लिए आते हैं।
हाँ, सारी जी जी।
स्पेशली अपने उप्रेती जी लोगों का बहुत सड़ैल के इलाके में एक बड़ा गांव है, वो लोग खासकर पंचमी के नवरात्रि में सपरिवार यहाँ पर बहुत मेला लगता है, उस टाइम पर सब आते हैं।
अच्छा, यहाँ जैसे पूजा पद्धति का क्या नियम है? इस दरबार में किस तरह से प्रवेश किया जाता है, क्या नियम है?
इस दरबार में पूजा सिर्फ अंदर पंडित उप्रेती जी के अलावा दूसरा कोई प्रवेश नहीं कर सकते हैं, पुजारी जी के अलावा दूसरा प्रवेश नहीं कर सकते हैं। अन्य पंडित जी लोग कभी उप्रेती जी लोगों के न होने पर पूजा कर सकते हैं, लेकिन बाहर से अंदर प्रवेश नहीं कर सकते हैं। महिलाओं को अंदर प्रवेश वर्जित है
अच्छा, महिलाएं दर्शन बाहर से कर सकती हैं,
और बाहर से महिलाएं दर्शन कर सकते हैं, लेकिन अंदर नहीं प्रवेश नहीं कर सकते हैं।
प्रवेश में। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद बसेड़ा जी, आपने अपना अमूल्य समय हमें प्रदान किया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।